हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel R J GYAN CLASSES में। तो आज LHB का आपको पूरा डिटेल आपको बताएंगे, उसकी लंबाई, चौड़ाई, बोगी का वेट, बोगी का लंबाई, बोगी की चौड़ाई, बहुत सारी बातें बताएंगे। तो बने रहिए और पूरा वीडियो को पूरा देखिए। यदि हमारे चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को बेल आइकन दबा दीजिए ताकि जो भी वीडियो हम बनाएं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और लाइक कीजिए वीडियो, अगर अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए दोस्तों में। तो चलिए शुरू करते हैं। LHB जो है आपको मालूम है, Link Hofmann Bush इसका फुल फॉर्म है और ये जर्मनी की कंपनी है। जर्मनी से इसको नकल करके हमारे देश में लाया गया है। तो उसका जो देखिए अब शुरू करते हैं। इसका लेंथ जो है, लेंथ आपको परीक्षा में, JE की परीक्षा में ये आ सकता है और आया भी है। लेंथ जो उसका पूरा बॉडी का लेंथ है तेईस हज़ार पाँच सौ चालीस एम एम है। तेईस पाँच सौ चालीस, तेईस हज़ार पाँच सौ चालीस एम एम। इसका जो CBC से है, ये बॉडी का लेंथ है। अगर CBC से अगर माप किया जाए तो दोनों साइड CBC जो है बॉडी से थोड़ा निकल के रहता है। तो वहाँ से आपको भी पूछ सकता है कि CBC से इसकी लंबाई कितनी है, तो आपको चौबीस हज़ार एम एम लगाना है। बॉडी का तेईस हज़ार पाँच सौ चालीस, CBC से अगर माप पूछे तो चौबीस हज़ार एम एम लगाना है। अगर चौड़ाई पूछे, विड्थ, विड्थ ऑफ बॉडी, जो कोच है उसकी बॉडी की चौड़ाई अगर पूछे तो बत्तीस सौ चालीस एम एम लगाना है। अगर आपको हाइट पूछे रेल लेवल से, ट्रैक लेवल से, ये रेल लेवल से इसका हाइट जो है चार हज़ार उनचालीस एम एम है। तो आपको लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई और मालूम हो गया। चलिए उसके बाद देखते हैं हाइट ऑफ कंपार्टमेंट फ्लोर। जो कंपार्टमेंट फ्लोर है जो LHB coach का, रेल लेवल से उसकी, उसकी ऊंचाई कितनी है तो तेरह सौ बीस एम एम, ये याद रखिएगा। Maximum height of centre line of CBC एवं rail level, centre line of CBC का जो है रेल लेवल से इसकी अगर मैक्सिमम हाइट पूछे तो ग्यारह सौ पाँच एम एम है। और वही अगर मिनिमम पूछे तो दस सौ नब्बे एम एम है। कब? जब खाली गाड़ी हो, एम्प्टी गाड़ी हो, टेयर कंडीशन में हो जिसको बोला जाता है, तो वो आपको ग्यारह सौ पाँच मैक्सिमम हो गया, मिनिमम दस सौ नब्बे एम एम। याद रखिएगा, ये दोनों प्रश्न आपको परीक्षा में आ सकते हैं। पूरा जो भी पढ़ाया जा रहा है पूरे परीक्षा में आने के व्यू से पढ़ाया जा रहा है। और जो हमारे नोट्स नहीं लिए हैं, अगर नोट्स लेना चाहते हैं तो हमारा व्हाट्सअप नंबर है एट वन टू वन, देखिए लिख देते हैं eight one two one, sorry eight one two one three nine zero nine one six. ये व्हाट्सअप पर आप बोल के हमारा नोट्स ले सकते हैं। ये नोट्स के मुताबिक ये कुछ भी नहीं है, नोट्स में इससे बहुत ज़्यादा मिलेगा। मैं जो भी मैक्सिमम जो इम्पोर्टेंट है उसको कवर करके अलग से लाया हूँ ताकि आपको परीक्षा में ये सारे बहुत ही इम्पोर्टेंट हैं। तो चलिए, height of compartment floor from rail level का हो गया तेरह सौ बीस एम एम है। उसके बाद जो है CBC का हाइट जो है मैक्सिमम ग्यारह सौ पाँच और मिनिमम दस सौ नब्बे होगा। टीयर कंडीशन, खाली गाड़ी रहेगा तो एम्प्टी कोच में, और यही लोडेड अगर रहे, लोडेड रहे तो मैक्सिमम जो है maximum height of centre line of CBC above rail level for loaded coach अगर रहे तो दस सौ तीस एम एम का रहेगा, याद रखिएगा आपको। उसके बाद है जो इसका स्पीड पोटेंशियल है, हाई जो स्पीड है इसका 160 से लेके 200 किलोमीटर तक का, किलोमीटर पर आवर तक का इसका स्पीड है। ये भी प्रश्न परीक्षा में आ चुके हैं, तो इसका भी ध्यान रखिएगा। 160 से लेके 200 किलोमीटर का इसका रेंज है। रोलर बियरिंग जो है कार्टिज टैपर जो है रोलर बियरिंग लगाया जाता है, सी टी आर बी याद रखिएगा, C T R B, C T R B cartridge tapered roller bearing का प्रयोग किया जाता है। इसका फुल फॉर्म भी आपसे पूछ सकता है, कार्टिज टैपर्ड रोलर बियरिंग। बहुत भारी क्वेश्चन नहीं आते हैं आपको, ऐसे क्वेश्चन आएंगे जो आपको याद हो गए। बहुत ही क्लियरेंस बहुत प्रकार का है, लेकिन जो बहुत डिफिकल्ट है वो परीक्षा में नहीं आएंगे आपको, जो याद रहेगा, जो हल्का रहेगा वही सब आते हैं। तो कार्टिज टैपर रोलर बेयरिंग जो है ये दो कंपनियां हमारी रेलवे को सप्लाई करती है, एक एस के एफ नाम है, एक है टिमकेन। ये दोनों कंपनियां जो है सी टी आर बी को रेलवे को सप्लाई देती है। अब डिस्टेंस बिटवीन सेंटर पिवट जो है, सेंटर पिवट जो है उसका बीच का जो डिस्टेंस पूछ रहा है चौदह हज़ार नौ सौ एम एम होगा, याद रखिएगा, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Minimum height of coach from rail level, ये है कि जो कोच का कोई भी पार्ट सबसे निचला जो पार्ट है उससे जो ट्रैक लेवल से रेल लेवल से उसकी ऊंचाई कितनी है, तो एक सौ दो एम एम याद रखिएगा। सबसे कोई भी पार्ट सबसे नीचे का जो पार्ट होगा उसकी ऊंचाई के बारे में है। व्हील गेज जो है सोलह सौ plus minus one M M है, यानी कि पंद्रह सौ निन्यानवे या सोलह सौ एक स्टैंडर्ड व्हील गेज है, plus minus one, plus minus one है, सोलह सौ प्लस माइनस वन याद रखिएगा। यह आपकी परीक्षाएं पूछ चुका है, उस दिन का जो बारह तारीख का परीक्षा हुआ था उसका जिसका क्वेश्चन हमने आपको कराया था। न्यू व्हील डाया जो है, नया व्हील डाया नौ सौ पंद्रह एम एम रहेगा। ये पूरा एल एच बी के बारे में बता रहे हैं। और जो कंडेमनिंग साइज है, मतलब आठ सौ पैंतालीस तक हो गया, आठ सौ पैंतालीस एम एम तो वो ख़राब हो गया, आठ सौ पैंतालीस तक चलेगा, उससे नीचे गया तो ख़राब हो गया। उसके बाद न्यू व्हील डाया आपको याद रखना है, आपको परीक्षा में पूछेगा न्यू व्हील डाया तो नौ सौ पंद्रह, कंडेमनिंग लिमिट पूछेगा तो आठ सौ पैंतालीस, ये आपको याद रखिएगा। देखिए how many disc disc brake in a bogie, एक बोगी में कितने डिस्क ब्रेक होते हैं? तो डिस्क ब्रेक मालूम आपको मालूम है एक चक्का पर एक लगा रहता है, तो एक बोगी में चार चक्का होते हैं तो चार डिस्क ब्रेक होंगे। अगर वही कोच को पूछे तो एक कोच में दो बोगी होती है तो इसका डबल हो जाएगा, यानी कि आठ हो जाएगा डिस्क ब्रेक, आठ हो जाएगा चक्का, आठ हो जाएगा ब्रेक सिलेंडर। तो इतना आपको ध्यान रखना है। Disc brake thickness, disc brake जो है थिकनेस उसका पूछ रहा है तो उसका थिकनेस एक सौ दस एम एम, एक सौ दस एम एम का उसका थिकनेस है। और उसमें घिसाव जो है पूछेगा घिसाव, तो सात एम एम का घिसाव उसमें चलेगा एक साइड का। ये ऐसा डिस्क ब्रेक है।
इस तरह से रहता है। इस तरह कूलिंग के लिए खाली जगह पूछा छोड़ा हुआ रहता है। आपको ये भी पूछेगा कि ये खाली जगह क्यों छोड़ा रहता है, इसका answer है कि इसमें कूलिंग हो जाता है, जिस गाड़ी चलती है तो हवा से ये कूल रहता है, तो जिसके कारण ये गर्म नहीं होता है और उसका वजन भी कमता है। दूसरा है कि अगर खाली जगह छोड़ के अगर बनाए हैं तो उसका वेट भी कम रहा, तो इसके दो फायदे हैं, तो इतना याद रखिएगा। तो दोनों साइड का चौदह एम एम और एक साइड का सात एम एम हिसाब परमिसिबल है और इसका जो थिकनेस है एक सौ दस एम एम होता है, इतना आपको याद रखना है। उसके बाद देखिए डिस्क ब्रेक जो है, डिस्क ब्रेक डाया का जो डिस्क ब्रेक का डाया है छः सौ चालीस एम एम होता है। जो डिस्क ब्रेक है इसका थिकनेस एक सौ दस एम एम और इसका डाया छः सौ चालीस एम एम याद रखिएगा। राइडिंग इंडेक्स मतलब दो सौ two point five M M है, मतलब कि आरामदेह है। आई सी एफ के मुकाबले में कितना आरामदेह है, तो राइडिंग इंडेक्स इसे याद रखिए, परीक्षा में पूछे गए हैं। Two point five M M है, two point five M M यानी कि दो दशमलव पाँच M M. Diameter of axle, axle का डायमीटर पूछेगा। एक्सल जो होता है दो चक्कों के बीच में जो होता है एक्सल, इस तरह दो चक, ये दो चक्के हैं, इसके बीच में ये एक्सल रहता है, ये दो चक्के हैं और इसके बीच का जो ये एक्सल है ये एक सौ तिरपन एम एम का है, याद रखिएगा। टेम्परेचर फॉर बियरिंग, जो बियरिंग है अस्सी डिग्री का मैक्सिमम टेम्परेचर उस पर चलेगा, मतलब कि चलते चलते अगर गर्म हो गया तो बियरिंग अस्सी डिग्री का टेम्परेचर वो सह सकता है। आपको याद रखना है, आपको परीक्षा में लगाना है कि मैक्सिमम टेम्परेचर लिमिट जो है अस्सी डिग्री का है, सी टी आर बी जो बियरिंग है उसका। डिस्टेंस बिटवीन इनर व्हील, जो इनर व्हील है आपस में उसका डिस्टेंस उसके बीच का बारह हज़ार तीन सौ चालीस एम एम है, इतना याद रखिएगा, बारह हज़ार तीन सौ चालीस एम एम है डिस्टेंस बिटवीन इनर व्हील के बीच का distance. Electricity required for dump valve, dump valve में जो इलेक्ट्रिसिटी चाहिए वो एक सौ दस वोल्ट डीसी होता है, वैसे एक सौ दस वोल्ट ही सप्लाई होता है रेलवे में, आपको मालूम है। और इसका कारण क्या है ये भी आपको बता चुके हैं, ताकि जो उपकरण है रेलवे का वो एक सौ दस वोल्ट डीसी पर ही चला जाता है। और कोई क्या किया उसका बल्ब खोल के ले गया, उसका ट्यूब खोल के ले गया, उसका फ़ैन भी खोल के ले गया, तो आप उसका यूज नहीं कर पाएंगे क्योंकि आपके घर में टू थर्टी वोल्ट यूज होता है, ये वन टेन वोल्ट से चलने वाला है, तो इसीलिए इसको बनाया गया है ताकि कोई इसको चोरी ना करे। ये भी प्रश्न आते हैं, इसका भी प्रश्न है। Thickness of brake pad is, जो ब्रेक पैड है उसका थिकनेस कितना है, पैंतीस एम एम है, और कंडेमनिंग लिमिट जो है सात एम एम है। जिस तरह व्हील का नौ सौ पंद्रह था और कंडेमनिंग आठ सौ पैंतालीस था, उसी तरह इसका भी पैंतीस एम एम है और सात एम एम कंडेमनिंग से है। चलिए आगे बढ़ते हैं, तेईस हो गया।
चलिए वीडियो देख रहे हैं, अगर अच्छा लग रहा है तो उसको लाइक मारते जाइए, और जो नहीं है, नया है या पहले से भी हमारे वीडियो देखते हैं जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है वो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आप जो भी वीडियो बनाए उसका आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। उसके बाद length of brake pad, brake pad का लेंथ कितना होगा ये आपको पूछ रहा है। तो ब्रेक पैड का जो लेंथ है वो 400 एम एम का होता है, 400 एम एम याद रखिएगा, 400 M M. Friction area of brake pad, brake pad का जो फ्रिक्शन एरिया है मतलब घिसाव का जो एरिया है वो भी 400 एम एम ही है। उसके बाद gap between brake disc and brake pad, brake pad और ब्रेक डिस्क के बीच जो गैप होता है वन एम एम का होता है। अगर आपके ऑप्शन में वन एम एम और one point five M M दोनों रहे तो आपको वन मारना है, और इन दोनों में से कोई एक रहे तो आपको उन दोनों में से एक मारना है, लेकिन जब दोनों रहेगा तो आपको वन एम एम ही मारना है। ब्रेक्स, ब्रेक डिस्क जो है किससे बना होता है, ग्रे कास्ट आयरन का बना होता है ब्रेक डिस्क। देखिए ये जो ये हमने छोटा सा बनाया है ड्राइंग, ये जो व्हील है, ये व्हील है, ये बीच में ये देखिए ब्रेक डिस्क, इसको ब्रेक डिस्क बोला जाता है। तो ये ब्रेक डिस्क के का जो डाया आपको बताएं छः सौ चालीस एम एम, थिकनेस इसका एक सौ दस एम एम, और इसमें जो ग्रे कास्ट आयरन का यूज करके ये ब्रेक डिस्क बनाया जाता है। हमने बनाया है छोटा सा पिक्चर ताकि आपको समझा सकें। हाँ, तो आपको ब्रेक डिस्क जो ग्रे कास्ट आयरन का बना होता है, उसका distance between two brake disc, दो ब्रेक डिस्क के बीच का डिस्टेंस अगर पूछे, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस है दस सौ तीस एम एम है, यहाँ से यहाँ तक का दस सौ तीस एम एम है, ये भी याद रखिएगा। Distance of brake disc from inner face of wheel, wheel का जो इनर फेस है, ये व्हील है, इसका इनर फेस है, और इसके और इसके ब्रेक डिस्क के बीच का डिस्टेंस पूछेगा तो एक, एक सौ पचहत्तर एम एम है, एक सौ पचहत्तर एम एम याद रखिएगा, एक सौ पचहत्तर एम एम। उसके बाद hand brake is known as, इसमें दो प्रकार के ब्रेक एल एच बी में यूज होते हैं। एक तो जो ड्राइवर के केबिन में रहेगा ब्रेक वो, और एक रहता है गार्ड के केबिन में, गार्ड रूम में जो ब्रेक रहता है। तो गार्ड रूम में जो ब्रेक रहता है उसको हैंड ब्रेक बोला जाता है, हैंड ब्रेक बोला जाता है या पार्किंग ब्रेक भी बोला जाता है, पार्किंग ब्रेक। ये आपको परीक्षा में आ चुका है ये प्रश्न, इसको ध्यान रखिएगा, हैंड ब्रेक या पार्किंग ब्रेक कहा जाता है उसको। और लेंथ ऑफ बोगी अगर पूछा है तो कोच का हमने ले तेईस हज़ार पाँच सौ चालीस बताया था, ये बोगी का जो लेंथ है पैंतीस सौ चौंतीस एम एम है, यानी तीन हज़ार पाँच सौ चौंतीस एम एम है। वेट इतनी चौड़ाई पूछेगा, विड्थ चौड़ाई पूछेगा आपको अगर बोगी का तो तीस सौ तीस एम एम है जिसकी चौड़ाई यहाँ से यहाँ तक चौड़ाई, और ये पैंतीस से चौंतीस जो है यहाँ से यहाँ तक की लंबाई। इसका वेट अगर आपसे पूछे वेट, बोगी का वेट कितना होता है तो six point nine two ton, इसका वेट होता है, इतना याद रखना है आपको, six point nine two ton इसका वेट होता है। इतना जानकारी आपको LHB के बारे में रखना है अगर आपको JE की तैयारी कर रहे हैं तो। टोटल ब्रेक सिलेंडर, इसमें कितना ब्रेक सिलेंडर होता है, तो हर चक्के पर एक ब्रेक सिलेंडर होता है। तो कितना चक्का है, चार है, एक दो तीन चार, तो चार ब्रेक सिलेंडर आएगा एक बोगी में। और यही पूरा कोच बोले तो एक बोग, एक कोच में दो बोगी ऐसे ऐसे लगाए जाते हैं, दो ट्रॉली जिसको बोलते हैं। तो चार दूना आठ हो गया, आठ आपको चक्का हो जाएगा, आठ ब्रेक सिलेंडर हो जाएगा, आठ आपको ब्रेक डिस्क हो जाएगा, एक्सल चार होगा क्योंकि एक में दो होते हैं तो पूरा कोच में चार होगा। डैम्पर्स अगर पूछे, डैम्पर्स सबसे मेन है ये, डैम्पर्स आपको समझने का है, बहुत ही ज़रूरी है ये, बताते हैं आपको। डैम्पर्स एक कोच में अठारह होते हैं, एक कोच में, और एक बोगी में नौ होता है। देखिए इसको बोला जाता है प्राइमरी सस्पेंशन, इसको क्या बोला जाता है, प्राइमरी सस्पेंशन, इसको भी प्राइमरी सस्पेंशन। ये चार है प्राइमरी सस्पेंशन और ये दो जो है सेकेंडरी सस्पेंशन है। प्राइमरी मतलब अगर बोगी के पास जाएंगे तो पहले यहाँ पहुँचेंगे, बाद में यहाँ पहुँचेंगे। ये हो गया प्राइमरी, ये हो गया सेकेंडरी। तो ये चार प्राइमरी जो है, हाँ तो चार प्राइमरी, यहाँ एक डैम्पर होता है वर्टिकल डैम्पर जिसको बोला जाता है, यहाँ एक डैम्पर होता है वर्टिकल डैम्पर, यहाँ एक होता है, यहाँ एक होता है, चार हो गए प्राइमरी वर्टिकल डैम्पर होता है। उसके बाद आपको सेकेंडरी वर्टिकल डैम्पर एक यहाँ होगा और एक यहाँ होगा सेकेंडरी वर्टिकल डैम्पर, तो चार और दो छः हो गया। एक यहाँ यो डैम्प, वाई डैम्पर जिसको बोला जाता है या यो डैम्पर बोला जाता है, यो डैम्पर, एक यहाँ होगा, एक यहाँ होगा, तो कितना हो गया, आठ हो गया। और एक यहाँ पर लेटरल डैम्पर होता है, लेटरल डैम्पर नौ हो गया। तो एक बोगी में नौ डैम्पर्स, तो पूरे कोच में अठारह डैम्पर्स। यही पूछ, यही है इसका कि डैम्पर्स कितने होते हैं, तो अठारह डैम्पर्स होते हैं पर कोच, एक बोगी में नौ। उसके बाद देखिए प्राइमरी डैम्पर्स कितना होता है, तो आपको बताया कि हर चक्का पर के पास एक डैम्पर्स होता है, यहाँ एक, यहाँ एक, यहाँ एक, यहाँ एक, तो कितना हो गया चार। और पूरा कोच में पूछेगा तो आठ। तो ये देखिए प्राइमरी डैम्पर जो है आठ होता है, वर्टिकल मतलब खड़ा रहता है वो। अब इसका कंप्रेस्ड लेंथ जो है ये हमको पूरा नीचे बताएंगे, इसको छोड़ दीजिए। सेकेंडरी वर्टिकल डैम्पर जो है, सेकेंडरी वर्टिकल डैम्पर देखिए हमने बताया था आपको कि एक यहाँ खड़ा डैम्पर मिलेगा आपको, एक यहाँ, इधर वाला ये साइड मिलेगा तो इधर वाला ये साइड मिलेगा, अगर इधर वाला ये साइड मिलेगा तो इधर वाला ये साइड मिलेगा, अपोजिट रहता है। तो कितने होते हैं, दो, तो पूरा कोच में कितना हो जाएगा सेकेंडरी वर्टिकल डैम्पर, चार हो जाएगा। आपको समझ में आ रहा है, मेरे ख्याल से आ रहा होगा, नहीं आ रहा है तो वीडियो को रोक के फिर पीछे जाके और फिर से देखिए, समझ में आएगा। तो देखिए सेकेंडरी वर्टिकल डैम्पर दो हो गए। अब पूछेगा लेटरल डैम्पर्स, तो हम आपको बताया कि एक यहाँ लेटरल डैम्पर्स होता है एक, तो पूरा कोच में कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। तो इसको सेकेंडरी, क्योंकि ये पूरा पोर्शन सेकेंडरी है तो सेकेंडरी लेटरल डैम्पर इसको बोलेंगे, ठीक है।
तो लेटरल डैम्पर्स हो गया टू, पूरा कोच में, बोगी में पूछे तो एक। एयर स्प्रिंग बोगी अगर रहेगा तो उसमें लेटरल डैम्पर्स दो रहेंगे, एयर स्प्रिंग बोगी में लेटरल डैम्पर्स दो रहेंगे, याद रखिएगा। वाई डैम्पर्स, वाई डैम्पर्स या यो डैम्पर, वाई डैम्पर्स या यो डैम्पर्स जो है यहाँ इस तरह से लेटा हुआ रहता है, यहाँ एक यहाँ रहेगा, एक यहाँ रहेगा, तो कितने होते हैं वाई डैम्पर्स, दो बोगी में। और पूरा कोच में पूछे, ये कोच का है, ये कोच में अगर पूछे तो चार, याद रखिएगा। अब देखिए इसका कंप्रेस्ड लेंथ और एक्सटेंडेड लेंथ और स्ट्रोक ये पूछेंगे आप। तो प्राइमरी वर्टिकल डैम्पर जो है ये वाला, ये वाला प्राइमरी वर्टिकल डैम्पर जो है इसका कंप्रेस्ड लेंथ कितना होता है, और कंप्रेस्ड लेंथ मतलब कि अगर गाड़ी चल रही है, गाड़ी एकाएक रुकेगी, ब्रेक अगर लगेगा या किसी प्रकार का झटका लगेगा तो कितना आपस में एक दूसरे में जाएगा। जैसे डैम्पर्स इस प्रकार का होता है इसका, एक इसमें इस तरह से इसे घुआ घुसा हुआ रहेगा, याद है, ये ध्यान रखिएगा। अपने गाड़ी का जो आपका टू व्हीलर है उसका हैंडल के नीचे दो चक, आगे का चक्के के नीचे एक डैम्पर्स रहता है। अब क्या होगा, ये वाला इसमें ऐसे घुसा हुआ रहेगा, ये यहाँ से इसे बंद रहेगा। जैसे ही गाड़ी रुकेगी ये पोर्शन जो है इसमें जाएगा, अंदर प्रवेश करेगा। तो आपको ये पूछ रहा है कि जब ये अंदर घुस जाएगा तब उसका साइज़ क्या होगा, और जब पूरी तरह से फूला हुआ रहेगा, एक्सटेंडेड रहेगा, तब उसका साइज पूछा रहा है। तो आपको याद रखना है कंप्रेस्ड लेंथ मतलब इतना इतना घुसने के बाद जो उसका साइज होगा two ninety four plus minus three M M होगा इसका प्राइमरी वर्टिकल डैम्पर का। एक्सटेंडेड लेंथ मतलब गाड़ी एकदम नॉर्मली चल रही है, किसी प्रकार का झटका नहीं है, तो आपको पूरा इसका जो लेंथ है यहाँ से लेके यहाँ तक का चार सौ चौंतीस plus minus three M M, याद रखिए प्लस माइनस है, plus minus three M M. Stroke मतलब कितना अंदर गया, कितना अंदर गया, ये यहाँ था, यहाँ से इसका साइज है, अगर इतना तक घुस गया झटका लगने के कारण तो स्ट्रोक, वही स्ट्रोक इसको कितना बोला जाता है, एक सौ चालीस एम एम। देखिए कंप्रेस्ड लेंथ जो है दो सौ चौरानवे है, पूरा फुल लेंथ इतना है, तो इसमें दो सौ चौरानवे जाएगा तो कितना बचेगा, वही इसका ये है स्ट्रोक, ध्यान रखिए। उसी तरह सेकेंडरी जो वर्टिकल डैम्पर है, सेकेंडरी ये यहाँ खड़ा एक डैम्पर में बताया था, इधर साइड एक इधर साइड रहेगा, उसको सेकेंडरी वर्टिकल डैम्पर बोला जाता है। और उसका आपको extended length, compressed length, stroke पूछ रहा है, तो कंप्रेस्ड लेंथ जो है तीन सौ पंचानवे प्लस माइनस थ्री है, एक्सटेंडेड लेंथ है जो छः सौ पैंतीस plus minus three M M है, स्ट्रोक दो सौ चालीस plus minus three M M है। कुल इसका लंबाई छः सौ पैंतीस है, यहाँ से यहाँ तक इसकी लंबाई छः सौ पैंतीस है। अब जो झटका में ये अंदर घुसेगा तो कितना घुसेगा, दो सौ चालीस घुसेगा। और जब दो सौ चालीस घुस गया तब इसमें से दो सौ चालीस घटेगा और जो बचेगा वही उसका कंप्रेस्ड लेंथ होगा, यानी कि तीन सौ पंचानवे होगा। तो इतना आपको ध्यान रखना है। उसी तरह ये भी है, सेकेंडरी लेटरल डैम्पर कहाँ होता है आपको मालूम है, यहाँ पर रहता है, एक ही रहता है एक बोगी में। तो सेकेंडरी लेटरल डैम्पर का भी पूछेगा आपको।
तो उसका जो है कंप्रेस्ड लेंथ 360 प्लस माइनस थ्री एम एम है। टोटल इसका एक्सटेंडेड लेंथ है 545 प्लस माइनस थ्री एम एम है और स्ट्रोक जो है एक सौ पचासी प्लस माइनस थ्री एम एम है। इतना आपको याद रखना है। उसके बाद आपको वाई डैम्पर जो है या यौ डैम्पर जो है इस तरह से यहाँ नीचे रहता है, इस तरह से ऐसे एक यहाँ रहेगा एक यहाँ रहेगा, यानी कि एक बोगी में दो रहेगा, पूरा कोच में चार रहेगा। उसका भी पूछेगा तो चूँकि यहाँ जगह नहीं था इसलिए हमने इसको यहाँ लिख दिया है। तो कंप्रेस्ड लेंथ जो है वाई डैम्पर या यौ डैम्पर का 703 प्लस माइनस थ्री है। एक्सटेंडेड लेंथ अगर पूछे तो दस सौ तिरासी है, प्लस माइनस थ्री है। ओवरऑल स्ट्रोक अगर पूछे तो अड़तीस सौ एक, तीन सौ अस्सी प्लस माइनस थ्री एम एम है। इसमें से इसको घटाइए, जो आएगा वही इसका ओवरऑल स्ट्रोक होता है। तो इस तरह से आपको हो गया है, पूरा लगभग प्रश्न हो गए हैं और बहुत सारे हैं, लिखते लिखते थक जाएंगे हम। आप वीडियो देखते रहिए, पिछले वाला वीडियो में भी बहुत सारा बताया गया है। तो जैसे जैसे आप वीडियो देखते रहिए, हम जो भी हमारे दिमाग में आएगा उसको हम आपको बताते रहेंगे। एक बार फिर से समझ लीजिए, ये जो है प्राइमरी पर्सन, पर्सन है, प्राइमरी इसको बोला जाता है, इसको भी प्राइमरी बोला जाता है, ये सेकेंडरी हो गया। सेकेंड यहाँ का जो स्प्रिंग होगा उसको भी प्राइमरी स्प्रिंग बोला जाता है, यहाँ का भी स्प्रिंग को प्राइमरी स्प्रिंग ही बोला जाएगा, यहाँ, यहाँ का भी वही बोलेगा। यहाँ कुछ भी पार्ट्स रहेगा उसको सेकेंडरी लगा के उसको बोला जाएगा। और यहीं पर ट्रैक्शन लिंक होता है, ट्रैक्शन, तो ट्रैक्शन का जो क्लियरेंस होता है वो भी आपको बताएंगे नेक्स्ट वीडियो में। जो भी छूट गया है, बहुत सारे हैं जो कि परीक्षा के भी से इम्पोर्टेंट है, बहुत ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत भी नहीं है। जो हम लिख, जितना हमने लिखा है वही आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। और वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक कर लीजिए। तो ठीक है दोस्तों, जय हिंद।